नमस्कार दोस्तों, legal gurukul में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करता हूं कि आप स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे FIR के बारे में। जी हां दोस्तों, First Information Report. देखिए, वैसे तो FIR कोई भी किसी भी तरह जाके लिखवा सकता है जब भी कोई ऑफेंस होता है। आमतौर पर लोगों को इसकी टेक्निकलिटीज़ के बारे में नहीं पता होता। जब भी वो रिपोर्ट दर्ज कराने जाते हैं तो वो अपने हिसाब से जो भी उनके पास इंफॉर्मेशन होती है वो जाके जो है, चाहे लिखित रूप में चाहे ओरली रूप में, वो जाके Police Station में या पुलिस अधिकारी को जा कर के अगर वो बाहर कहीं मिल जाता है तो उसको जाके अपनी कंप्लेंट लिखवा देते हैं, जो कि बाद में FIR का रूप वो ले लेती है। लेकिन क्या इंग्रेडिएंट्स वो सेटिस्फाई करती है FIR के? क्या, क्योंकि देखिए FIR तो हो गई है, लेकिन वो अभी कोर्ट के प्रोसेस से, पूरे ट्रायल के प्रोसेस से निकलना है उसने, तो क्या उसमें जो कंप्लेनेंट ने अपनी कंप्लेंट दी है FIR में, वो क्या उसको उसके रिजल्ट तक पहुंचा पाएगी? जो भी उसमें कल्प्रिट्स हैं, दोषी हैं, क्या उनको सज़ा दिला पाएगी? कहीं ऐसा तो नहीं होता कि FIR में कुछ चीज़ें मिस हो जाती हैं जिसकी वजह से केस कमज़ोर पड़ जाता है, या बाद में जाके जो दोषी हैं, जो अक्यूज हैं, वो FIR की जो है उसकी कमियों के कारण बरी हो जाते हैं। आज के इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे। 11 पॉइंट्स हैं, W है, 11 W's हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, जो कि हर एक FIR में होने ही होने चाहिए, नहीं तो उस FIR में कहीं ना कहीं कोई कमी रह जाएगी। तो चलिए देरी ना करते हुए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपको मैं बता दूं कि FIR जो है कोई भी किसी भी तरह की कोई एनसाइक्लोपीडिया नहीं है। एनसाइक्लोपीडिया वो होती है जिसमें आपको हर तरह की इंफॉर्मेशन मिल जाती है। तो एक सिंबॉलिक जो है ये बताया गया है कि वो जो FIR है वो First Information Report है, ना कि कोई इंसाइक्लोपीडिया जिसमें कि हर एक माइनर डिटेल भी आपको देनी पड़ेगी, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। उस टाइम पे जो भी फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है वही देनी चाहिए, और जितनी डिटेल हो सकती है, जो भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है उस टाइम पे, जिस टाइम पे आप FIR दर्ज कराने जा रहे हैं, तो जितनी मैक्सिमम इंफॉर्मेशन है वो आपको FIR में डालनी ही डालनी चाहिए। और ये जो मैं आपको इंग्रेडिएंट्स बताने जा रहा हूँ, ये सिर्फ आप ही के लिए नहीं है, जो FIR लिखवाने जा रहा है उसी के लिए नहीं है ये, बल्कि जो पुलिस में है या जो भी कहीं ना कहीं लीगल प्रोफेशन में भी इन्वॉल्व है उनको भी पता होना चाहिए, या एक लेमैन भी है जो उसको भी पता होना चाहिए कि FIR में उन्होंने क्या-क्या लिखवाना है। तो सबसे पहले जो है हम W की बात करते हैं, वो है what information has come to convey, यानी कि क्या इंफॉर्मेशन या क्या ऑफेंस वो आया है कन्वे होने के लिए, या वो क्या आप कन्वे करने जा रहे हैं वो इंफॉर्मेशन। तो फर्स्ट W है what information या ऑफेंस। तो इस पहले W में आपकी जो भी इंफॉर्मेशन है रिलेटेड टू द क्राइम, जो भी ऑफेंस कमिट हुआ है, आपको उसके रिगार्डिंग सारी इंफॉर्मेशन वो पुलिस ऑफिसर को Police Station में देनी है। तभी आपका वो देखेगा कि क्या आपके ऑफेंस के इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो पूरे हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं।
क्योंकि जब तक वो आप इंफॉर्मेशन नहीं बताएंगे, जब तक आप ऑफेंस नहीं बताएंगे, तब तक उस FIR का पर्पस ही नहीं बनेगा कि क्या वो इंग्रेडिएंट्स पूरे भी कर रही है। देखिए, इंग्रेडिएंट्स पूरे होते हैं इंडियन पीनल कोड को पढ़ करके। कोई भी आप एलिगेशन या ऑफेंस की आप बात करते हैं अपनी कंप्लेंट में, तो उसमें वो पुलिस वाला ज़रूर देखेगा कि उसमें क्या वो इंग्रेडिएंट्स पूरे हो रहे हैं। अगर वो इंग्रेडिएंट्स ही पूरे नहीं हो रहे होंगे तो वो जो है इन्फॉर्मेशन ही इनकम्प्लीट होगी। कल को आगे जाके वो FIR के ही बेसिस पे जो है अक्यूज्ड जो है फ़ायदा उठा लेगा और उसका केस जो है मजबूत हो जाएगा और आपकी FIR के ही वजह से आपका केस जो है कमज़ोर हो जाएगा। तो सबसे पहले तो यह है कि क्या इंफॉर्मेशन या क्या ऑफेंस की इंफॉर्मेशन जो है आप जो है देने जा रहे हैं, उसके बारे में आपको बिल्कुल क्लियर जो है पता होना चाहिए। देखिए, अब दूसरे डब्ल्यू की बात करते हैं, इन व्हाट कैपेसिटी। आपकी क्या कैपेसिटी है कि आप किस कैपेसिटी में इंफॉर्मेशन जो है FIR जो है लॉन्च करवाने जा रहे हैं। देखिए, जब भी कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस कमिट होता है, कॉग्निजेबल वो ऑफेंस होता है जिसमें कि सज़ा जो है दो साल से ऊपर की होती है और उसमें पुलिस जो है बिना मजिस्ट्रेट की परमिशन के अपने ही लेवल पे संज्ञान लेकर के उसमें इन्वेस्टिगेशन बिगिन कर सकती है, अरेस्ट भी कर सकती है। तो ऐसे इंफॉर्मेशन को ज़रूरी नहीं है कि कंप्लेनेंट ही जाके FIR करवाए, और ज़रूरी ये भी नहीं है कि कोई आई विटनेस हो। ऐसे इंफॉर्मेशन जो कॉग्निजेबल ऑफेंस की इंफॉर्मेशन है वो कोई भी जाके जो है वो रिपोर्ट कर सकता है। तो जब भी ऐसी इंफॉर्मेशन कॉग्निजेबल ऑफेंस की इंफॉर्मेशन, ज़्यादातर केसेस जो हैं वो कॉग्निजेबल ऑफेंस में ही आते हैं, बहुत छोटे मोटे ऑफेंस होते हैं जो वो कि नॉन कॉग्निजेबल में आते हैं। तो वो जो कॉग्निजेबल ऑफेंस की इंफॉर्मेशन है वो कौन दे रहा है, आप किस कैपेसिटी में दे रहे हैं, कि क्या आपने खुद देखा, जो इन्फॉर्म जो इन्फॉर्मेंट है उसने खुद देखा उस अकरेंस को, ये आपको बताना पड़ेगा कि आपने खुद देखा वहां पे, या आप जो है खुद विक्टिम है वहां पे, या आपने जो है किसी से सुनी सुनाई बात है, या आपने सुन के किसी और से सुन के आप जो है आए हैं ये इंफॉर्मेशन देने। तो आप किस कैपेसिटी में इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, FIR करवा रहे हैं, वो भी आपको FIR में मेंशन करना पड़ेगा। देखिए, अब तीसरा डब्ल्यू है हु कमिटेड द क्राइम, किसने वो क्राइम कमिट किया ये भी आपको बताना पड़ेगा। देखिए, यदि जो भी कल्प्रिट्स हैं वो आपकी नॉलेज में है, आपके नोन है पर्सन्स, तो आपको उनके नाम, फादर नेम, एड्रेस वगैरह सभी चीज़ें आपको FIR में बतानी पड़ेंगी। लेकिन अगर मान लीजिए कि वो आपके नोन नहीं है, कोई अनजान बंदे हैं, तो आपको उनका डिस्क्रिप्शन जो है वो देना पड़ेगा, या कोई आपने चीज़ ऑब्जर्व करी कि यानी कि किसी की कोई बॉडीली इंजरी है, कोई डिफॉर्मिटी है, कोई उसका पर्टिकुलर जो है कोई स्पेशल मार्क आपने देख लिया, तो इस तरह की चीज़ें, या आप उसका जो है वो पुलिस वालों को जो है स्केच भी आप बना के या ऐसी कोई चीज़ जो है वो खुद भी बनवा सकते हैं आपको किसी की मदद के से लेकर के। तो ये चीज़ जो है ये आपको ज़रूर बतानी पड़ेगी कि किसने क्राइम किया। या अगर आपको लगता है कि कोई सस्पेक्ट भी है, अगर कि आपको लग रहा है कि नहीं मैंने मेरे को कोई देखा हुआ लग रहा है या कोई पुरानी रंजिश लग रही है कि बैकग्राउंड में कोई और है बंदा, कि जो ऑफेंस करने वाले हैं वो तो आपको पता ही नहीं कौन है, लेकिन आपको लगता है कि आपकी कोई पुरानी रंजिश है या किसी ने आपको धमकी दी है, तो आपको जो सस्पेक्ट है उसका भी उसमें मेंशन करना पड़ेगा, नहीं तो पुलिस जो है उस लाइन पे चलने में जो है उनको काफ़ी टाइम लगेगा, उनको बार बार आपके हो सकता है बाद में फिर बयान लेने पड़े, या अगर वो बयान नहीं लेते हैं तो आपने अगर नाम नहीं दिया सस्पेक्ट का तो वहाँ तक पहुँचेंगे ही नहीं। तो ये चीज़ें जो है आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी कि किसने क्राइम किया, ये भी इंपॉर्टेंट है अपनी FIR में लिखने के लिए। देखिए अगला हमारा फोर्थ डब्ल्यू है हुम अगेंस्ट क्राइम कमिटेड, किसके अगेंस्ट क्राइम कमिट किया गया है। देखिए नॉर्मली तो जो कंप्लेनेंट है, जो जिसके ऊपर क्राइम कमिट किया जाता है, विक्टिम होता है, वही जाके कंप्लेंट देता है। तो ऐसे में वो खुद के बारे में बताता है कि मेरे साथ जो है ये ऑफेंस हुआ है। लेकिन कई बार ज़रूरी नहीं है कि विक्टिम ही जाके इंफॉर्मेशन दे, FIR लिखवाए। हो सकता है कि कोई और भी, जैसे कि मैंने आपको बताया कॉग्निजेबल ऑफेंसेस में कोई भी जा FIR लिखवा सकता है। तो ऐसे में यदि खुद का ही अगर कोई विक्टिम है तो उसको अपना नाम या उसके साथ जो भी अगर इन्वॉल्व था तो उसका भी नाम उसको लिखवाना पड़ेगा कि हमारे पर ऐसे ऐसे हमला हुआ या हमारे को ऐसे ऐसे चोट लगी या ये ऑफेंस कमिट हुआ। अगर वो खुद विक्टिम नहीं है, कोई आई विटनेस है या कोई और है, तो उसको बताना पड़ेगा कि जिस जिस के ऊपर भी ऑफेंस कमिट हुआ है उनके नाम, एड्रेसेस वगैरह जो हैं वो उनको देने पड़ेंगे। तो ये इन्फॉर्मेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है कि कौन-कौन जो है विक्टिम्स हैं उस इंफॉर्मेशन के हिसाब से। इसके बाद आते हैं हम अगले डब्ल्यू पे, फिफ्थ डब्ल्यू पे, वो है व्हेन, यानी कि कब वो अकरेंस हुई है, कब जो है वो क्राइम कमिट किया गया है। यदि आप पढ़े लिखे हैं तो आप एग्जैक्ट टाइम बताना चाहिए कि इस दौरान जो है वो जो है सीन हुआ या इस दौरान जो है अकरेंस हुई, क्राइम हुआ। अगर आप इलिटरेट हैं, अगर आप जो है आपको टाइम जो है पढ़ने का ज्ञान नहीं है, आप गांव के हैं, तो ऐसे में आपको अपने हिसाब से जो है कि दिन का टाइम था, शाम का टाइम था, तो आपको अपने हिसाब से टाइम को आपको बताना पड़ेगा सही सही कि वो टाइम था, अगर आप टाइम नहीं देख सकते हैं तो। अगर किसी तरह का डिले भी है FIR में, मान लीजिए कि अकरेंस जो है हो चुकी है और आपका डिले हो गया है छः घंटे का, दस घंटे का, चौबीस घंटे का, तो आपको वो डिले भी एक्सप्लेन करना चाहिए अपनी FIR में कि किस वजह से जो है आप लेट आए FIR करवाने। ये चीज़ें जो है आपको बाद में काफ़ी मदद करेगी, जब ट्रायल होएगा, एविडेंसेस होंगी, तो उसमें आपकी FIR स्टैंड रहेगी, कहीं भी कोई लूपहोल नहीं रहेगा। अगला जो हमारा डब्ल्यू है वो है वेयर, यानी कि प्लेस ऑफ अकरेंस। ये भी देखिए आपको अपने FIR में लिखवानी पड़ेगी। इससे काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इससे जो है Police Station की जुरिस्डिक्शन भी जो है वो तय होती है। साथ ही साथ जो Police Station और प्लेस ऑफ ऑफेंस है उसका डिस्टेंस को तय करने में कितना टाइम लगता है पुलिस को, कंप्लेनेंट को, तो ये चीज़ें जो हैं काफ़ी जो हैं आपको हेल्प करेंगी प्लेस ऑफ अकरेंस को मेंशन करने में। तो ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको मेंशन करनी पड़ेगी अपनी FIR में। उसके बाद हमारा सेवन्थ डब्ल्यू आता है वाई। देखिए ये सबसे इंपॉर्टेंट है।
और सबसे जो है ये सब्जेक्टिव है चीज़, क्योंकि ये इसमें आपको जो आपकी इंफॉर्मेशन आप दे रहे हैं कि आपके ऊपर क्या ऑफेंस कमिट हुआ है, उसका रीज़न आपको देना पड़ेगा या उसका क्या मोटिव आपको लग रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया सस्पेक्ट है कोई कोई आपको लग रहा है पुरानी रंजिश है या कोई ताज़ा ताज़ा आपका कोई ऐसा कोई झगड़ा हुआ है किसी से, तो ये आपको रीज़न और मोटिव आपको देना पड़ेगा कि किस वजह से आपको लगता है कि आपके ऊपर कोई हमला हुआ है। देखिए नॉर्मली चोरी वगैरह में ऐसा कोई मोटिव तो अपने आप सामने आ ही जाता है क्योंकि आपकी चीज़ चोरी हो गई है, लेकिन उसके अलावा कि आपको कहीं मोटिव लग रहा है चोरी में तो आपको सीधा डायरेक्ट ही आपको पता है कि हाँ चोर आया, उसने चोरी के पर्पज से चोरी करी और चला गया, तो मोटिव वहाँ पे भी आपको लिखना पड़ेगा कि इस वजह से कोई आपके यहाँ पे ऑफेंस हुआ है। अगर उसके अलावा भी कोई चीज़ है, ऑफेंस है, देखिए बड़े बड़े ऑफेंसेस भी होते हैं आईपीसी के अंडर में, तो आपको जो भी आपको रीज़न लगता है, आपको मोटिव लगता है, तो वो आपको मेंशन करना पड़ेगा अपनी रिपोर्ट में। देखिए हम अगले एट्थ डब्ल्यू पे आते हैं जो कि है विच में और हाउ, कि आपको जो भी डिस्क्रिप्शन है एक्ट की या जो भी ऑफेंस कमिट किया गया है उसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन जो है वो आपको देनी होगी एज फार एज पॉसिबल। जो भी ऑफेंडर ने क्राइम किया है उसकी आपको डिस्क्रिप्शन देनी होगी। यदि कोई उसने वेपन यूज़ किया है, कोई आर्म्स यूज़ किए हैं, तो आपको उस आर्म्स की भी डिस्क्रिप्शन देनी होगी या वेपन्स हैं उसकी भी डिस्क्रिप्शन होगी कि उसने वो वेपन जो है यूज़ किया और उसने वो किस तरह यूज़ किया। इसी तरह कि क्या जो ऑफेंडर है वो स्पॉट पे रहा कि वहाँ से भाग गया, ये भी आपको मेंशन करना पड़ेगा। अगर कोई व्हीकल में वो आया है ऑफेंडर तो आपको उस व्हीकल का मेक, डिस्क्रिप्शन वगैरह वो भी आपको मेंशन करना चाहिए अपनी FIR में। या कोई इंजरी रिसीव हुई है आपके, आपके अगर आप कंप्लेनेंट है आपके ऊपर कोई इंजरीज हुई हैं, या अगर आप आई विटनेस है तो कोई जो भी इंजर्ड पर्सन है, जो भी विक्टिम है उसके ऊपर क्या-क्या इंजरीज हुई हैं, ये सभी आपको जो है डिटेल्ड में जो है बताने पड़ेंगे अपनी FIR में। इसके बाद आते हैं हम अपने नाइन्थ डब्ल्यू पे जो कि है विटनेसेस का। तो आपको जब भी क्राइम कमिट हुआ है, जब भी ऑफेंस कमिट हुआ है, तो उस टाइम पे जो जो विटनेसेस थे, जो जो आपको पता है कि ये विटनेसेस थे, तो आपको उनके नाम जो है, उनकी डिटेल्स जो है वो अपनी FIR में मेंशन करनी चाहिए। अगर उस टाइम पे कोई नहीं था लेकिन जब वो क्राइम हुआ तो उसके बाद इमीडिएटली कौन-कौन पहुंचा या कौन-कौन सा विटनेस पहुंचा, यदि आप उनको जानते हैं तो आप जो है उनका नाम ज़रूर बताइए। यदि आप नहीं जानते हैं फिर भी आपको ये ज़रूर बताना है कि वहाँ पे बहुत सारे लोग आसपास के या दुकान के या जो भी पड़ोस के थे वो वहाँ पे पहुँच गए थे, ताकि पुलिस उसी तरफ जाके कि आस पड़ोस में जाके जो है वो पूछेगी, पूछताछ करेगी। अगर आपको किसी ने विटनेस ने रेस्क्यू करने की कोशिश करी है वहाँ पे तो आपको उनका भी जो है डिटेल बतानी चाहिए। और यदि किसी विटनेस को भी कहीं कोई चोट वगैरह लगी है तो उसकी भी आपको डिटेल बतानी पड़ेगी। यदि कोई इंसिडेंट जो है वो रात में हुआ है तो मान लीजिए, तो आपको वहाँ पे जो भी सोर्स ऑफ लाइट था कि आसपास जिसकी वजह से आप वो चीज़ें देख पाए, वो भी आपको मेंशन करना चाहिए अपनी FIR में। अगला हमारा टेंथ डब्ल्यू है what was taken away by the accused, कि अक्यूज द्वारा क्या चीज़ जो है जो थी वो ले गए, वो अपने साथ ले गए। तो जब भी मान लीजिए कोई ऑफेंस ऐसा कमिट होता है जिसमें कि ऑफेंडर जो हैं, जो अक्यूज जो हैं, वो कोई चीज़ आपसे ले जाते हैं, कोई प्रॉपर्टी है, कोई डॉक्यूमेंटेशन है, तो वो चीज़ें जो हैं आपको ज़रूर मेंशन करनी चाहिए विद डिटेल। यदि आपके पास उनकी प्रॉपर बिलिंग वगैरह है तो वो भी आपको देनी चाहिए, उनकी कोई फोटोग्राफ वगैरह है चीज़ों की तो वो भी आपको देनी चाहिए, ताकि पुलिस को प्रॉपरली आइडेंटिफाई कर सके चीज़ें यदि कोई रिकवरी होती है तो। और साथ ही जो है आपको कोई आइडेंटिफिकेशन मार्क है, मान लीजिए कोई ज्वेलरी है या कोई और चीज़ है जिसकी कोई आइडेंटिफिकेशन मार्क है आपके पास, तो आइडेंटिफिकेशन मार्क भी आप बताना चाहिए कि इस प्रॉपर्टी पे ये आइडेंटिफिकेशन मार्क है, जिससे कि पुलिस वाले जो हैं उससे रिकवर कर सकें और आइडेंटिफाई कर सकें कि ये चीज़ आपकी थी और आपको वापस कर सकें। इसके बाद हमारा लास्ट डब्ल्यू आ जाता है, वो है what traces were left by the accused, कि क्या कुछ ट्रेसेस थे जो अक्यूज के वो मौका वारदात पर रह गए। देखिए जब भी कोई ऐसा कोई इंसिडेंट होता है तो कुछ ना कुछ चीज़ें जो है अक्यूज की कई बार जो है वो ऑफेंस सीन पर रह जाती हैं, लाइक कि उनके कोई शू रह गया, कोई क्लोथ्स रह गया, कोई क्लोथ्स का टुकड़ा जो है वो रह गया, चप्पल रह गई, हैंडकरचीफ है कोई, या उसके बाल हैं कहीं उसको लगता है। अगर वो चीज़ें ट्रेसेबल हो जाती हैं तो वो आपको ज़रूर अपने उसमें मेंशन करनी चाहिए कि ये चीज़ें जो हैं ये अक्यूज की हैं, जो कि उसकी जो है जब वारदात हुई उस दौरान जो है वो रह गई हैं, तो इसके बेसिस पर भी जो है आपका केस जो है काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगा। तो ये थे हमारे 11 W's। देखिए हालांकि इंफॉर्मेशन जो है काफ़ी एग्जॉस्टिव होती है अगर आप जाना चाहें इसमें, लेकिन अगर आप इन 11 W's को याद रखेंगे, जिसमें कि सबसे पहला है हमारा what information has come to convey, क्या इंफॉर्मेशन या क्या ऑफेंस जो है वो कन्वे होने वाला है, क्या कैपेसिटी है जिस कैपेसिटी से आप इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, किसने क्राइम कमिट किया, who committed the crime. Fourth है हमारा हुम अगेंस्ट क्राइम कमिटेड, किसके खिलाफ जो है क्राइम कमिट किया गया, कौन है विक्टिम, कब जो है when the crime was committed, कहाँ वेयर द क्राइम वाज कमिटेड, क्यों, वाई, रीजन क्या है उसका क्राइम कमीशन का, विच मे हाउ, किस तरह डिटेल डिस्क्रिप्शन जो है उसकी आपको देनी है, विटनेसेस जो है उसकी आपको डिस्क्रिप्शन देनी है सारी की सारी, व्हाट वाज टेकन अवे, क्या चीज़ वो जो है वो ले गए आपसे, क्या चीज़ आपके ऑफेंस में जो है वो उठा के ले गए, और what traces were left by the accused, की क्या जो है ट्रेसेस अक्यूज के जो हैं वो रह गए हैं। ये सभी इंफॉर्मेशन यदि आप अपनी FIR में, अपनी कंप्लेंट में देंगे जब आप FIR करवाने जाएंगे, तो निश्चित ही है कि आपकी FIR जो है काफ़ी मजबूत होगी।
ऐसे में जो है जब अक्यूज पकड़ा जाएगा और उसके ऊपर ट्रायल चलेगा तो आपको अपनी FIR से काफ़ी मदद मिलेगी, क्योंकि नॉर्मली देखने में आता है कि FIR लोग करवा देते हैं और उसके बाद जब ट्रायल की बारी आती है तो वो FIR पे स्टैंड नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उस टाइम जो है इन्फॉर्मेशन काफ़ी मिस हो जाती हैं और उसको वो सपोर्ट नहीं कर पाते हैं और अक्यूज जो है इसी चीज़ का फ़ायदा उठा लेता है। तो ऐसे में अपने केस को और मजबूत करने के लिए, क्योंकि First Information Report ही सबसे इंपॉर्टेंट होती है जिसके बेसिस पे सारा केस आगे चलता है, तो यदि आप ये चीज़ें ध्यान रखेंगे तो आपका केस जो है काफ़ी मजबूत रहेगा और यकीनन आप जो है अपने केस को ज़रूर जीतेंगे। ये इन्फॉर्मेशन लेमैन से लेकर के लीगल प्रोफेशनल तक के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पुलिस वालों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स जो है, नोटिफिकेशन जो है मिलती रहें। और यदि आपकी कोई लीगल क्वेरी है तो मोस्ट वेलकम है आपका, आप मुझे कमेंट सेक्शन में या मेरे ईमेल आईडी पर लिख के मुझे अपनी क्वेरीज भेज सकते हैं, आपको मैं जवाब ज़रूर दूंगा। अगली बार हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।